नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है आपके अपने यूट्यूब फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों, बाल विकास शिक्षा शास्त्र अधिगम से संबंधित आपके लिए महत्वपूर्ण लाजवाब यहाँ पे 50 प्रश्न दोस्तों लेकर आए हैं। जी हाँ, पूरा यहाँ पे नोट्स को छांटा गया, परखा गया, ये आपके लिए 50 प्रश्न जो है तैयार किए गए हैं जो सारे कंसेप्ट को क्लियर करते हैं और एग्जाम से संबंधित टॉप 50 क्वेश्चन जो है आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रथम प्रश्न की। सारे क्वेश्चन के आंसर भी आपको फेस पर दिखेंगे, तो ये कोई मॉक क्वेश्चन नहीं है, डायरेक्टली आपके 50 क्वेश्चंस कर रहे हैं जो सिलेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाल विकास में 25 प्लस का स्कोर अगर प्राप्त करना है तो ये सारे 50 क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके ग्रेड 3 एग्जाम की बात करें, mptet varg 3 एग्जाम की बात करेंगे तो सभी यहाँ पे प्यारे भाई बहन शिक्षक बंधु ध्यानपूर्वक 50 प्रश्न को देखेंगे और एग्जाम के पहले पूरा अच्छे तरीके से एक बार और रिपीट कर लेना है। तो चलिए प्रथम प्रश्न यह है कि अधिगम व्यवहार के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है? यहाँ पर आपका जवाब होना चाहिए क्लार्क हल की बात करेंगे। जी हाँ, अधिगम के व्यवहार के सिद्धांत का अगर प्रतिपादक पूछा जाता है तो आपका जवाब, आपका फीडबैक क्या होना चाहिए? क्लार्क हल होना चाहिए। दूसरा प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप लोगों की स्क्रीन पर है कि अधिगम की सफलता का मुख्य आधार माना जाता है। तो अधिगम की सफलता का मुख्य आधार किसे माना जाता है? तो लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा को माना जाता है। जी हाँ, अधिगम की सफलता का मुख्य आधार किसे माना जाता है? लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा को माना जाता है। तीसरा प्रश्न आइए देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। तीसरा प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि बालक शरीर के अंगों का संचालन करना सीखता है, किस प्रकार के अधिगम के माध्यम से सीखता है? तो आप लोग अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, तो बालक शरीर के अंगों का संचालन करना तो सीखता है, लेकिन किस प्रकार के अधिगम से माध्यम से सीखता है, वह गत्यात्मक की बात करेंगे, डायनेमिक की बात कर रहे हैं। तो बालक शरीर के अंगों का संचालन करना सीखता है किससे? गत्यात्मक अधिगम के से सीखता है। चौथा प्रश्न दिया गया है, एक बालिका को साइकिल चलाना आता है, वह स्कूटी खरीदती है तो आसानी से स्कूटी चलाना सीख जाती है। यह अधिगम का कौन सा स्थानांतरण कहला जाएगा? सभी यहाँ पे कमेंट करेंगे। अपार्श्विक, नकारात्मक शून्य, और आपका जो दिया गया है आंसर सही हो जाएगा वह होगा सकारात्मक। जी हाँ, एक बालिका को साइकिल चलाना आता है, वह स्कूटी खरीदती है तो आसानी से स्कूटी चलाना सीख जाती है। यह अधिगम का कौन सा स्थानांतरण हो जाता है? तो यह हो जाता है अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण हो जाएगा। क्योंकि भैया वह साइकिल चलाना सीख रहे हैं, साइकिल स्कूटी चलाना, कोई बाइक चला रहा है स्कूटी चला रही, कार चलाना सीख रहा है, तो ये क्या हो जाता है? सकारात्मक अधिगम का स्थानांतरण हो रहा है, क्योंकि जो हमारा पिछला सीखा हुआ है वह हमारे अब नए में काम आ रहा है। पांचवा प्रश्न क्या है? विष्णु को पढ़ाई करते समय नींद भगाने के लिए चाय पीता है, परंतु चाय पीकर गहरी नींद में सो जाता है। यह अधिगम का स्थानांतरण होगा। अक्सर आप लोग देखते होंगे, आप लोग अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, विष्णु मान लीजिए कोई भी बालक बालिका है जो पढ़ाई करते समय नींद भगाने के लिए चाय पीता है, ठीक है कि पढ़ाई करना है, एग्जाम आ रहा है तो चलिए चाय पीते हैं, लेकिन चाय पीकर वह क्या करता है, गहरी नींद में सो जाता है। तो यह जो अधिगम के स्थानांतरण हो जाएगा कौन सा कहला जाएगा? देखिए पार्श्विक तो कहलाएगा नहीं, शून्य हो गया, सकारात्मक भी नहीं कहलाएगा, तो क्या कहलाएगा? नकारात्मक कहला जाएगा। क्योंकि चाय किसके लिए पी रहा है? अपने आपको जगाने के लिए नींद से, लेकिन चाय पीने के बाद अगर सो जाता है तो वह अधिगम का स्थानांतरण आपका क्या हो जाएगा? नकारात्मक स्थानांतरण कहला जाएगा। दाया ऑप्शन या फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, क्रियात्मक अनुबंधन का सिद्धांत किसकी देन मानी जाती है? तो हम बात कर रहे हैं क्रियात्मक अनुबंधन सिद्धांत की बात करेंगे। तो क्रियात्मक अनुबंधन का सिद्धांत किसकी देन माना जाता है? तो आपके स्किनर की देन माना जाता है। यहाँ पर आप लोगों को बी ऑप्शन कर लेना है। आप लोगों को जो भी कोई भी डाउट हो आप लोग फीडबैक कर सकते हैं, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि आपका फीडबैक सर्वोपरि है, कमेंट सर्वमान है। सातवां प्रश्न दिया गया है कि गेस्टाल्ट का अर्थ है व्यवहार के रूप में, परिवर्तन के रूप में, मशीनों के रूप में या समग्र के रूप में। तो आप सभी लोग जानते हैं गेस्टाल्ट का अर्थ क्या होता है, समग्र के रूप में। गेस्टाल्ट मतलब इसका अर्थ होता है समग्र के रूप में। आठवां प्रश्न आइए स्क्रीन पर क्या दिया गया है, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह परिभाषा क्या है? अर्थात लर्निंग डेवलपमेंट प्रोसेस, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह परिभाषा वुडवर्थ की है। नोट कर लेंगे, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह जो लर्निंग डेवलपमेंट है यह किसकी बात करेंगे, वुडवर्थ की। और नोट्स की अगर बात करें अंत में बताएंगे भी ये कि इसका जो नोट्स हम आपको कहाँ देंगे, किस ग्रुप में देंगे, तो आपको नीचे बता भी दिया जाएगा एंड पर कि आपको ये नोट्स भी प्राप्त हो जाएंगे। रीना कक्षा दो की छात्रा है, उसे अध्यापिका ने डंडे से पीटा। अगले दिन वह अध्यापिका के हाथ में डंडा देखकर रोना प्रारंभ कर देती है। यह अधिगम का अंतरण कहलाएगा। अक्सर देखते होंगे आप लोग अध्यापक अध्यापिका हैं, ट्यूशन वगैरह कहीं अगर पढ़ाते होंगे तो अक्सर देखे होंगे अगर कक्षा एक दो तीन के छात्र जो होते हैं, बालक बालिकाएं जो होती हैं, अगर आप एक दिन कुछ कारणवश डंडे से पीट देते हैं, हालांकि ऐसा करना नहीं चाहिए, ये आपके कानूनन जो है ये, ये हमें नहीं देता कि आप लोग ऐसा करें दंडित करने के लिए। तो मान लीजिए ऐसा होता है तो अध्यापिका के हाथ में डंडा देखकर ही वह बालक या बालिका या छात्र जो है रीना रोना कर देती है। तो अधिगम का जो अंतरण होता है वह द्विपार्श्विक कहलाएगा। कैसा कहलाएगा? द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण कहला जाएगा। अगला प्रश्न है, कक्षा सात का रोहन प्रारंभिक पाठों को तीव्र गति से सीखता है, परंतु धीरे धीरे उसके सीखने की गति कम हो जाती है। एक समय में ऐसा आता है कि कितने भी प्रयास करने पर भी वह अधिक नहीं सीख पाता। तो यह प्रक्रिया कौन सी कहला जाएगी? देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि कक्षा सात का रोहन है जो प्रारंभिक पाठों को तीव्र गति से सीखता है, परंतु धीरे धीरे उसके सीखने की गति कम हो जाती है। और एक समय ऐसा भी आता है कि कितने भी प्रयास करने पर भी वह अधिक नहीं सीख पाता। तो यह जो प्रक्रिया हो जाएगी अधिगम का पठार, कहते हैं ना पठार आ गया, पर्वत में अगर चढ़ना हो पठार में तो कठिनाई आती, तो अधिगम का पठार ही कहला जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों का तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पूजा ट्वेंट ग्रेड की तैयारी कर रही है। मान लीजिए आप लोग वर्ग दो के एग्जाम दे चुके हैं, ग्रेड टू की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, तो उसके दौरान जो है रीट का परिणाम आता है। मान लीजिए रीट का परिणाम आ गया है, एम पी टेट का कोई भी यहाँ पे प्रश्न पर दे जा सकता है, REET, UP TET, C TET, M P TET, कुछ भी यहाँ पे दिया जा सकता है, फॉर एग्जाम्पल तौर पर बता रहे हैं। तो ट्वेंट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, उसी दौरान आपका मान लीजिए एम पी टेट का या रीट का परिणाम आ जाता है, तो वह असफल हो जाती है, तो वह दुखी होकर तैयारी बंद कर देती है। तो क्लार्क के जो हल के अनुसार उसे आवश्यकता है, क्लार्क हल का सिद्धांत आपने पढ़ा होगा, तो उसके अनुसार आवश्यकता हो, अर्थात मान लीजिए किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं और जो पुराना हमने एग्जाम दिया था उसका मान लीजिए असफल आ जाता है, ठीक है, तो तैयारी करना बंद कर देते हैं। तो क्लार्क के हल के अनुसार उसे क्या आवश्यकता है? उसे पुनर्बलन की आवश्यकता है। तो क्लार्क के हल के अनुसार क्या है? उसे पुनर्बलन की आवश्यकता है। यह उदाहरण सिर्फ आपके समझने के लिए ऐसे उदाहरण यहाँ पे कंबाइंड किए गए। विद्यार्थियों के अगले कार्य के लिए तैयार करने हेतु प्रथम परिस्थिति में प्रदान किया पुनर्बलन अभिप्रेरणा का कार्य करता है, यह अधिगम का सिद्धांत है। विद्यार्थियों को अगले कार्य के लिए तैयार करने हेतु प्रथम परिस्थिति में प्रदान किया पुनर्बलन अभिप्रेरणा का कार्य करता है, यह अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत हो जाएगा। आप लोगों का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, एक विकलांग बालक अत्यधिक परिश्रम करके कक्षा में प्रथम आने का प्रयास करता है, इसे किस प्रतिरक्षक प्रणाली में रखेंगे? देखिए बालक कैसा है, विकलांग बालक है, अत्यधिक परिश्रम करता है और कक्षा में प्रथम आने का प्रयास भी करता है, तो इसे किस, किस प्रतिरक्षक प्रणाली में रखेंगे? तो इसे क्षतिपूर्ति में रखेंगे। किसकी बात करेंगे? क्षतिपूर्ति प्रतिरक्षक प्रणाली में रखेंगे।
अगला प्रश्न है, बुरी आदतों को छुड़ाने तथा अच्छी आदतों का निर्माण करने के लिए अधिगम का कौन सा सिद्धांत उपयोगी होता है? यानी बुरी आदतों को छोड़ना और अच्छी आदतों का निर्माण करना, क्रिएट करना, तो ये जो अधिगम का सिद्धांत कहलाएगा वह होगा अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत। दाएं ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चंचल प्रायः जल्दी उठने के लिए सुबह चार बजे का अलार्म भरती है और अलार्म बजने पर वह उठ जाती है। तीन चार दिन बाद वह अलार्म बजने से पहले ही उसकी नींद खुल जाती है। यह अधिगम का कौन सा सिद्धांत होगा? अक्सर हम देखते हैं अगर आप दो चार दिन उसी टाइम पर जग जाते हैं तो अलार्म बजेगा नहीं, लेकिन आपका ध्यान जो है दिमाग पहुंच जाएगा, अरे टाइम तो हो गया, चलो उठना चाहिए। तो ये जो होता है ये एक उदाहरण है और हम ये सारी चीज़ें हमारे सामने आती भी हैं। तो ये जो अधिगम का सिद्धांत कहलाएगा कि उसकी अलार्म बजने से पहले ही नींद खुल जाती है, वह कहलाएगा शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। आपने पढ़ा होगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। इमली का नाम लेने से मुंह में पानी आ जाने के कारण इसको निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत से जानेंगे? इसको उद्दीपक प्रतिक्रिया के सिद्धांत से जानेंगे। इमली का नाम लेते ही अभी हो सकता है बहुत सारे यहाँ पे भाई बहन गृहिणी शिक्षक बंधु को पानी आ भी गया होगा, नाम लेने से ही आ जाता है, जितनी भी खट्टे पदार्थ हैं ज़्यादातर। तो हम बात करें, मेरे भी आ गया है, ठीक है, तो ऐसी बात नहीं है। तो हम बात करेंगे ये क्या होता है, उद्दीपक प्रतिक्रिया के कारण होता है। अगला प्रश्न है, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह किसका कहना है? तो गिलफोर्ड ने कहा है। यह परिभाषा जी है कि अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह गिलफोर्ड की परिभाषा हो जाएगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के बारे में सही दिया गया है? देखिए, बच्चों द्वारा की गई त्रुटियां यह संकेत करती हैं कि किसी तरह का सीखना नहीं हुआ। यह हमारा जो कथन है सही नहीं दिया गया है। सही कथन क्या है? सीखना वातावरण में उस वातावरण में प्रभावी होता है, तो ये भी नहीं है। बिल्कुल सही बात है, सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक कारकों से प्रभावित हो। ये अगर लाइन जोड़ दी गई तो ये हमारा आप जो कथन है सही हो जाएगा, क्योंकि सीखना उस वातावरण में प्रभावी होगा जो संवेगात्मक कारकों, जो संवेगात्मक कारक उसको, उसको प्रभावित कर रहा है, तो मतलब वह सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है। तो बा वाला ऑप्शन सही कर लेना। अगला प्रश्न है, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन होना ही अधिगम है। अधिगम की यह परिभाषा किसने दी थी? तो गेट्स व अन्य की यह परिभाषा है कि अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन होना ही अधिगम है। यह अधिगम की परिभाषा गेट्स व अन्य दी थी। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। सभी प्यारे मित्र, प्रत्येक प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी अपना अपना कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। और ये टॉप फिफ्टी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों।
राजेश बीमारी के कारण एक महीने तक विद्यालय नहीं गया। जब वह विद्यालय गया तो उसे भाग के लंबे सवालों से करना नहीं आया। कई बार निराशात्मक अनुभवों से असफलता हाथ में लगी और लंबे भाग के सवालों को देखते ही वह चिंतित हो जाता है। तो यह शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत के मुताबिक जो है संवेगात्मक स्वाभाविक जो उत्तेजक होगा वह होगा कौन सा? असफलता या भकनासा हो जाएगा। अक्सर हम देखते हैं अगर चीज़ें छोड़ दी जाती है तो असफल या भकनासा की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में भोजन के पूर्व उपस्थित ध्यान को क्या कहा जाता है? पावलोव ने आपने पढ़ा होगा, पावलोव ने ईपी पावलोव ने जिस पर कुत्ते पर जब प्रयोग किया तो ईपी पावलोव ने अनुबंधन प्रयोग में देखा कि भोजन के पूर्व उपस्थित ध्वनि को क्या कहा जाता है? अनुबंधित उद्दीपक। जैसे घंटी बजती थी तो ऐसे कुत्ते के मुंह से लार टपकना शुरू हो जाता था। तो ये क्या कहलाता है? भोजन के पहले जो है उपस्थित ध्वनि अगर कोई हमें मिलती है कि इसके बाद ध्वनि आ गई, बस अब भोजन मिलेगा या कुछ चीज़ें मिलेगी, तो वह कहला जाता है अनुबंधित उद्दीपक कहला जाता है। अगला प्रश्न है कि दो वर्ष के बच्चों को वॉलीबॉल खेलना नहीं सिखाया जा सकता है, थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? देखिए दो वर्ष के बच्चों की बात कर रहे हैं तो दो वर्ष के बच्चों को वॉलीबॉल खेलना नहीं सिखाया जा सकता, यह थॉर्नडाइक के तत्परता के नियम पर आधारित होगा। और थॉर्नडाइक ने सभी को होता तीन नियम दिए थे आपके, जो मुख्य नियम तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम। ये थॉर्नडाइक महोदय के मुख्य नियम है जो तीन हैं, और गौण नियम आपके पाँच हैं जो आने वाले क्लासेज पर आपको आसानी से बता दिया गया है या बता दिया जाएगा। तो क्लासेज जरूर डेली कीजिए, डेली ज्वाइन कीजिए। और आपने अभी शिक्षक भर्ती के चैनल को, अपने टीटी फैमिली को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले क्लासेज जो आपको आसानी से मिल सके। साथियों, मैकडूगल ने सफ़ेद चूहों पर परीक्षण किया। जिस रास्ते में चूहों को बिजली का धक्का लगा उस रास्ते में चूहों ने जाना ही छोड़ दिया। तो थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? यह प्रभाव का नियम। वहाँ पे प्रभाव उनको लगा कि नहीं, इस रास्ते में तो करंट है, इस रास्ते तो बिजली के हमें क्या है, झटके लगते हैं, धक्का लगता है, तो चूहों ने क्या किया, उस रास्ते को छोड़ दिया। तो थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित हो जाएगा? यह प्रभाव के नियम पर आधारित हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है कि जब तर्क, चिंतन व कल्पना के आधार पर ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो वह अधिगम कहलाता है। देखिए साथियों, जब तर्क, चिंतन व कल्पना के आधार पर कोई भी ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो वह अधिगम का प्रत्यात्मक अधिगम कहला जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई मान लीजिए क्वेश्चन में जो भी डाउट हो आप लोग अपना कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा किसने दी है? तो गिलफोर्ड ने दी है। जी हाँ, व्यवहार के कारण व्यवहार में ही परिवर्तन, जी हाँ, व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा जो है गिलफोर्ड की है।
अगला प्रश्न है, छात्र शिक्षक की आवाज़ नकल करता है, आर एम गेने किस अधिगम पर आधारित होगा? तो कोई भी छात्र अगर शिक्षक की आवाज़ अक्सर देखते होंगे कि एक फ़नी टाइप में हंसने में काफ़ी सारे बच्चे नकल करते हैं कि आप अगर आप लोग पढ़ा रहे हैं तो आप लोग देखते भी होंगे, आपके सामने किसी दूसरे टीचर की नकल करेंगे या दूसरे के सामने आपकी नकल करेंगे वो मैम वह टीचर ऐसे आते हैं तो ऐसे पढ़ाते हैं, ऐसे खड़े होते हैं, ऐसे बोलते। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं आप लोग देखते होंगे अक्सर होता रहता है। तो वही ये प्रश्न पूछा गया है कि छात्र जब शिक्षक की आवाज़ की नकल करता है तो आर एम गेने के किस सिद्धांत पर आधारित हो जाएगा? तो संकेत अधिगम के सिद्धांत पर आधारित हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। डीसेल के अनुसार अधिगम प्रक्रिया के कितने सोपान हैं? तो डीसेल के अनुसार अधिगम प्रक्रिया के टोटल पाँच सोपान हैं। नोट कर लेंगे। लर्निंग प्रोसेस की बात करेंगे। सामाजिक अधिगम प्रारंभ होता है तो सामाजिक अधिगम जो प्रारंभ होता है, सोशल जो लर्निंग होता है वह संपर्क से होता है, कंटेक्स्ट से होता है। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर हम आपके साथ संपर्क में हैं आप। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन कर सकते हैं, इसका श्रेय जाता है स्किनर महोदय के। जी हाँ, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन कर सकते हैं, इसका जो श्रेय जाता है हम बात करेंगे स्किनर महोदय की बात करेंगे। अगला प्रश्न है प्रेक्षणात्मक अधिगम। जी हाँ साथियों, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो आपके अल्बर्ट बंडूरा है। नोट कर लेंगे सभी प्यारे मित्र, प्रेक्षणात्मक अधिगम ऑब्जर्वेशन लर्निंग सिद्धांत के प्रवर्तक आपके अल्बर्ट बंडूरा हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। असंगत को चुनना है। मनोसामाजिक सिद्धांत के प्रवर्तक इरेक्शन है, मनोलैंगिक सिद्धांत के प्रवर्तक फ्राइड हैं, नैतिक विकास सिद्धांत के प्रवर्तक जीन पियाजे। देखिए जब भी नैतिकता की बात की जाती है तो कोहलबर्ग का नाम आता है, लेकिन यहाँ पे जीन पियाजे दी गए। जीन पियाजे जी किसकी बात करेंगे? संज्ञानात्मक विकास की बात करेंगे। और क्षेत्रीय सिद्धांत के प्रवर्तक कुर्ट लेविन है, लेकिन आपका सी ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया गया क्योंकि जीन पियाजे जी संज्ञानात्मक सिद्धांत के प्रवर्तक या संज्ञानात्मक सिद्धांत से जाने जाते हैं। तीसरा ऑप्शन आपका असंगत दिया गया है। <clears throat> अनुबंधन के गोचर की शुरुआत किसने की है? तो अनुबंधन के गोचर की शुरुआत ईपी Pawlaw ने की थी। नोट कर लेंगे, अनुबंधन के गोचर की शुरुआत किसने की? ईपी Pawlaw ने की थी। अगला प्रश्न है, आदर्श एवं मूल्यों के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो आदर्श एवं मूल्यों सिद्धांत के प्रवर्तक डब्ल्यू सी वागले हैं। अगला प्रश्न है, किसी ए, किस मनोवैज्ञानिक ने अधिगम सिद्धांतों में हल का सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया? वह है स्किनर महोदय जी। जी हाँ, स्किनर मनोवैज्ञानिक ने अधिगम सिद्धांत में जो है लर्निंग प्रिंसिपल में हल का सिद्धांत जो है सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत बताया है।
अगला प्रश्न है, आर एम गेने के अनुसार अधिगम का कौन सा उच्चतर स्तर माना जाता है? तो आर एम गेने के अनुसार अधिगम का जो उच्चतर स्तर माना जाता है वह समस्या समाधान अधिगम माना जाता है। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, सभी प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, मैं आपके साथ jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं। साथियों 50 क्वेश्चंस ये बेहतरीन अधिगम से संबंधित, लर्निंग से संबंधित 50 क्वेश्चन तैयार किए गए हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे आपके। अनुभव एवं प्रशिक्षण का द्वारा व्यवहार परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, ये कथन गेट्स का है। जी हाँ, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह कथन जो है आपके गेट्स का कथन हो जाएगा। बालकों के प्रभावी अधिगम हेतु निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे कम महत्वपूर्ण रखता है या कम से विकल्प जो है कम महत्व रखता है? तो बालकों के प्रभावी अधिगम हेतु अगर देखा जाए तो अधिगम का अभिप्रेरणात्मक आधार, अधिगम का बौद्धिक आधार, अधिगम का शारीरिक आधार, ये हमारे महत्वपूर्ण ज़्यादा रखते हैं। लेकिन अधिगम का दार्शनिक आधार जो है सबसे कम महत्वपूर्ण रखता है बालकों के प्रभावी अधिगम हेतु। तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उद्दीपक अनुक्रिया स्टिमुलस रिस्पॉन्स के मध्य साहचर्य स्थापित करने वाले प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य साहचर्य स्थापित करने वाले प्रक्रम को ही अधिगम कहते हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, सीखना है एक विकास, अनुकूलन, परिवर्तन, उपरोक्त सभी। तो सीखना एक आपका विकास भी होता है, अनुकूलन भी होता है, परिवर्तन भी होता है और उपरोक्त सभी। इसलिए यहाँ पे सारे ऑप्शन सीखना एक कहलाएंगे, क्योंकि सीखना विकास भी होता है, सीखना मतलब अनुकूलन करना, सीखना मतलब परिवर्तन लाना भी होता है। आइए दस प्रश्न और बचे हुए, दस ग्यारह प्रश्न, इनको कंप्लीट करते हैं। व्यक्ति द्वारा जब किसी वस्तु को देखकर या स्पर्श पर ज्ञान प्राप्त किया जाता है तो वह सीखना कहलाता है। देखिए, जब हम अक्सर देखते हैं कि जब हमारे द्वारा जब किसी वस्तु को देखकर या स्पर्श कर उसे ज्ञान प्राप्त करते हैं तो वह जो सीखना कहलाता है वह प्रत्यक्षात्मक सीखना कहला जाता है, क्योंकि हम डायरेक्टली उसे देख पा रहे हैं, ठीक, किसी वस्तु को देख रहे हैं, उसे स्पर्श कर रहे हैं और उससे ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, तो ऐसा जो सीखना कहलाता है वह प्रत्यक्षात्मक सीखना कहलाता है। अगला प्रश्न है, एक छोटा बालक जब गणित के प्रश्नों को हल करता है तो वह कौन सा सिद्धांत प्रयोग में लाता है? तो कोई भी एक छोटा बालक जब गणित के प्रश्नों को हल कर रहा है तो वह किस सिद्धांत पर प्रयोग कर रहा है? तो प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत का प्रयोग कर रहा है। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। साथियों, अगला प्रश्न है, अभिप्रेरित व्यवहार की विशेषता क्या है? शक्ति का संचालन, क्रिया में केंद्रितता, उत्सुकता एवं निरंतरता, आवश्यकता की पूर्ति। तो आप सभी लोग जानते हैं अभिप्रेरित व्यवहार की जो विशेषता कहलाती है वह आवश्यकता की पूर्ति की बात करेंगे, दाएं ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, पावलोव के प्रयोग में भोजन को अनुबंधन की भाषा में क्या कहा गया है? सभी लोग जानते हैं, हम ईपी पावलोव की बात करेंगे। और आने वाले साथियों, हम सारे जो आपके मनोविज्ञान हैं, ईपी पावलोव हैं, थॉर्नडाइक है, जीन पियाजे जी, कोहलबर्ग है, इनसे सारे हम सिद्धांत के बारे में चर्चा करेंगे। और इनसे महत्वपूर्ण जो भी 20-25 टॉप थर्टी क्वेश्चन होंगे, टॉप 25 क्वेश्चन भी करने वाले हैं। तो आगे वा-, आने वाले बिल्कुल आपके जो प्रश्न रहेंगे, क्लासेज रहेंगे, वीडियोज रहेंगे, बिल्कुल सिलेक्शन के संबंधित रहेंगे। तो पावलोव के प्रयोग में भोजन को अनुबंधन की भाषा में क्या कहा गया है? अन क्या कहा गया? अनानुबंधित उद्दीपक कहा गया। क्या कहा गया साथियों? भोजन के अनुबंधन में पावलोव के प्रयोग में अनानुबंधन उद्दीपक कहा गया है। अगला प्रश्न यह है कि इनमें से कौन सा कथन अधिगम की प्रक्रिया को उचित ढंग से प्रस्तुत करता है? तो ऐसा कथन जो अधिगम की प्रक्रिया को उचित ढंग से प्रस्तुत करे वह है व्यवहार में परिवर्तन। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अधिगम वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई क्रिया आरंभ होती है। देखिए साथियों, अधिगम ऐसी प्रक्रिया है जो कोई भी क्रिया जो है आरंभ होती है वह किसकी बात करेंगे? हिलगार्ड की कथन। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कोई क्रिया आरंभ होती है, किसका कहना है? हिलगार्ड का कहना है। अगला प्रश्न है, प्रतिस्थापन का सिद्धांत किसका है? तो प्रतिस्थापन का सिद्धांत आपके गुथरी का हो जाएगा। यहाँ पे शायद मिसप्रिंट गुजरी या गुथरी, गुथरी हमने नाम सुना है वैसे, ठीक है, तो शायद यहाँ पे मिसप्रिंट हो चुका होगा, तो गुथरी आपको नोट कर लेना है। मानवतावादी अधिगम सिद्धांत की बात करेंगे तो मानवतावादी अधिगम सिद्धांत किसका है, हम बात करेंगे मैस्लो की। अगला प्रश्न है, अनुबंधन के सिद्धांत किसका है? तो सभी लोग जानते हैं जो अनुबंधन का सिद्धांत है वह है ईपी पावलोव की बात करेंगे। अगला प्रश्न है साथियों, अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत किसका है? तो अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत स्किनर महोदय जी का। देखिए इनमें सारे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी होता है, इसलिए कहते हैं डेली क्लास अटेंड करेंगे, डेली जब आपके क्वेश्चन रिमाइंड होते रहेंगे तो ये सारे आपके क्या है क्लियर हो जाएंगे। तो अनुक्रिया उद्दीपक की बात करते हैं तो स्किनर महोदय की बात करते हैं। जब बहुप्रतिक्रिया के सिद्धांत की बात करते हैं तो जब भी बहु का नाम आए तो थॉर्नडाइक कर लेना, क्योंकि थॉर्नडाइक ने तीन मुख्य नियम दिए हैं, पांच गौण नियम दिए हैं, तो बहुत सारे नियम दिए हैं, अर्थात बहुप्रतिक्रिया का सिद्धांत थॉर्नडाइक महोदय जी का हो जाएगा। तो ये रहे साथियों महत्वपूर्ण लाजवाब 50 क्वेश्चंस। आई होप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रत्येक क्वेश्चन को अटेंड किए होंगे और आप लोगों का फीडबैक भी बहुत ही अच्छा होगा। और आने वाली क्लासेज हमने जैसे बताया कि जीन पियाजे जी, कोहलबर्ग, थॉर्नडाइक सारे जो आपके सिलेबस में दिए गए हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग इन सारे से, क्योंकि आपको पता है इन सभी मनोवैज्ञानिकों से 4 से 5 प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। तो बहुत ही आने वाली जो क्लास है बेहतरीन सिलेक्शन के अकॉर्डिंग लेकर आए हैं, क्योंकि क्योंकि साथियों इस बार जो है एग्जाम फतेह करना है और टीटी एग्जाम को क्रैक करना है, अपने सपने को साकार करना है, क्योंकि शिक्षक भर्ती में नंबर वन आपका परिवार है, शिक्षकों का परिवार है। जय हिंद सभी दोस्तों को, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं को, सभी प्यारे प्यारे भाइयों एवं बहनों एवं गृहिणी को जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना। मैं आपके साथ jaiswal sir, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।